SSC exams की vocab के लिए मैंने ये previous year vocab series बनाई है, जिसके हर वीडियो में 20 वर्ड्स ही होंगे ताकि आप डेली पहले 10 मिनट का वीडियो देखें, फिर पीडीएफ डाउनलोड करके उन 20 वर्ड्स को अच्छे से याद कर लें। तो हफ्ते में पाँच दिन ये काम करने से आपको 100 बार बार रिपीट होने वाले इंपॉर्टेंट वर्ड्स याद हो जाएंगे। फिर सैटरडे संडे को आप उन्हें आराम से रिवाइज़ कर सकते हैं। और अगर आप पहली बार इस चैनल पे आएँ तो मेरी आवाज़ सुन के भाग मत जाइएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज़ होने वाली है ये, so please stick around. PDF आपको मेरे TELEGRAM चैनल पर मिल जाएगी, बड़ी सुंदर सी पीडीएफ होगी, आपको रिवीजन करने में काफ़ी आसानी होगी उससे। और ठीक है, फिर शुरू करते हैं कार्यक्रम। पहला वर्ड है इंसोलेंट, जो कि नौ बार रिपीट हुआ है SSC exams में। इंसोलेंट का मतलब डिसरिस्पेक्टफुल होता है। बेसिकली बदतमीज़ी भरे या फिर इंसल्टिंग बिहेवियर के लिए आप इंसोलेंट एडजेक्टिव का यूज़ कर सकते हैं। इंसोलेंट इंसल्टिंग की तरह साउंड भी करता है, तो इंसोलेंट को आप इंसल्टिंग मान के याद कर सकते हैं। The next word is obsolete. Obsolete का मतलब होता है नो लॉन्गर इन यूज़। जैसे कसेट हुआ करती थी जो कि अब बिल्कुल भी यूज़ नहीं होती I guess. सो हम कह सकते हैं कि कसेट्स ऑब्सोलीट हो चुकी हैं। मुझे याद है कि जब मैं छोटा था तो जितनी भी कसेट्स होती थी उनका मैं वो काला वाला टेप पूरा बाहर निकाल दिया करता था, ये देखने के लिए कि कितना लंबा उसके अंदर भरा हुआ है वो टेप या जो भी है। और इस तरह सारी कसेट्स बर्बाद कर दी थी मैंने। सो एनीवे, ऑब्सोलीट मतलब ओल्ड फैशनड या फिर something which is no longer in function और इन यूज़। अगला वर्ड है कैंडिड, और कैंडिड का मतलब होता है बेझिझक जो मन में हो वो बोल देना, यानी ऑनेस्ट या फ्रैंक। और फोटोग्राफी में जो कैंडिड फ़ोटो होती है वो स्टेज्ड नहीं होती है या फिर जिसमें पोज ना किया जाए। हाउएवर ज़्यादातर लोग अपनी सो कॉल्ड कैंडिड्स पोज करके ही खिंचवाते हैं, सो वो प्लान्ड कैंडिड्स होती हैं। चौथा शब्द है एरुडाइट, ये भी सात बार रिपीट हुआ है। एरुडाइट एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है बहुत ही पढ़ा लिखा और knowledgeable. So an erudite person is learned and scholarly. Next word is fastidious, जिसका मतलब होता है डिफ़िकल्ट टू प्लीज़। ये वर्ड हम ऐसे इंसान के लिए यूज़ करेंगे जिसे सब कुछ परफेक्ट चाहिए और जो छोटी छोटी चीज़ों में भी नुक्स निकालता हो और निटपिकिंग करता हो, यानी अगर तुम जान परोस के भी रख दो तो भी क्या पता वो सेटिस्फाई ना हो। ठीक है, सो फैस्टिडियस मीन्स जिसे आसानी से खुश ना किया जा सके। अगला वर्ड है इलेजिबल। लेजिबल का मतलब होता है कोई ऐसा टेक्स्ट जिसे पढ़ा या डिसाइफर किया जा सके, और इलेजिबल का मतलब होता है कोई ऐसा टेक्स्ट जिसे पढ़ना बहुत मुश्किल या नामुमकिन हो। सो अगर किसी डॉक्टर की राइटिंग आपको बिल्कुल भी नहीं समझ आ रही है तो आप कह सकते हैं कि उसकी राइटिंग इलेजिबल है, और ये इलेजिबल है, एलिजिबल से कंफ्यूज मत होइएगा। The next word is boisterous, और बॉइस्ट्रस मतलब होता है खूब हल्ला हुड़दंग करते हुए मज़े करना या फिर कुछ सेलिब्रेट करना। इस वर्ड को आप स्कूली लड़कों से एसोसिएट कर सकते हैं because it's quite a boyish characteristic in that regard. So boys boisterous होते हैं या फिर ऐसा ही कुछ सोच के आप इसे याद कर सकते हैं। Next up we have the noun accomplice, which means partner in crime, यानी सह अपराधी। इसको अमेरिकन इंग्लिश में अकॉम्प्लिस भी कहते हैं। इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं कि कंपनी या अकम्पनी दोनों का ही मतलब कंपनी देना या साथ में कुछ करना होता है, और अकम्प्लिस वो होते हैं जो साथ में मिलकर क्राइम करते हैं। So someone who accompanies a person in crime is an accomplice.
शॉफर या जो भी बोलते हो इस मनुष्य शब्द को इज़ बेसिकली अ ड्राइवर जो नॉर्मली अमीर लोगों या बिजनेसमैन वगैरह के लिए उनकी महंगी गाड़ियों को चलाता है। So it's just a fancy name for a driver and it's obviously a noun, but आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं कि इसे वर्ब की तरह भी यूज़ किया जा सकता है और ऐसे कई नाउन होते हैं जिन्हें वर्ब की तरह यूज़ किया जाता है इस तरीके से।
रुकावट के लिए खेद है, मुझे बस इतना ही कहना था कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर कमेंट कोई भी एक चीज़ कर दीजिएगा, क्योंकि आपको बस एक दो सेकंड लगेंगे, लेकिन उसकी वजह से यूट्यूब दो चार लोगों को आगे और वीडियो रिकमेंड करता है और उससे चैनल काफ़ी हेल्प होती है। नॉनदलेस अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो वो भी वीडियो की रिटेंशन बढ़ाएगा और चैनल को उससे भी हेल्प होती है। और फॉर सम रीज़न अगर आपको वीडियो नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक कर दीजिएगा, लेकिन हो सके तो बता दीजिएगा कमेंट्स में कि क्या इम्प्रूव किया जा सकता है। मैगी बना रहा है कोई लगता है।
अगला वर्ड है एक्सोनरेट, जिसका मतलब होता है किसी दोष या इल्ज़ाम से मुक्त करना। तो अगर किसी को पहले ब्लेम किया जाए किसी गलत काम के लिए, लेकिन फिर ये पता चले कि उसकी कोई गलती नहीं थी, तो उसके ऊपर से उस ब्लेम को हटा लेना एग्जोनरेशन कहलाता है। एक्सकलपेट का भी यही मतलब होता है और एक्सकलपेट भी कई बार पूछा गया है तो उसे भी याद रखिएगा। इनकॉरिजिबल का मतलब होता है कोई ऐसी गड़बड़ या किसी इंसान की ऐसी कोई बुरी क्वालिटी जिसे कभी सुधारा ना जा सके। आप चाहें तो इसे ऐसे याद रख सकते हैं कि इनकॉरिजिबल मतलब इनकरेक्टेबल, जिसे करेक्ट ना किया जा सके। हालांकि इनकरेक्टेबल जैसा कोई वर्ड नहीं होता, ये मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ। और नीचे बच्चे खेल रहे हैं और उसमें से एक पागल बच्चा इतनी देर से सायरन जैसे चिल्ला रहा है, अगर उसकी आवाज़ आपको आ रही है तो मैं माफ़ी चाहूँगा, मैं उसमें कुछ नहीं कर सकता।
इतनी देर से गर्मी में बैठ के मैं ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लेकिन इस एक पापी बच्चे की वजह से बार बार मुझे ऑडियो डिलीट करनी पड़ रही है। The next word is lexicographer. जो इंसान डिक्शनरी लिखते या कंपाइल करते हैं उन्हें लेक्सिकोग्राफर कहते हैं। इसके लिए किसी एग्जाम्पल सेंटेंस की ज़रूरत नहीं है, डिक्शनरी लिखने वाला लेक्सिकोग्राफर होता है। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड तो आसान है, डिलीजेंट का मतलब होता है डिटर्मिनेशन और सीरियसनेस के साथ कंसिस्टेंटली कोई काम करना। याद करने के लिए आप ये सोच सकते हैं कि डिलीजेंट मतलब दिल लगा के काम करना। नेक्स्ट वर्ड भी बड़ा कॉमन सा है, फ्यूटाइल मतलब होता है यूजलेस। जैसे हम लोग सिलेबस पढ़ते जाते हैं और रिवीजन करते ही नहीं है, तो ये पढ़ाई ऑलमोस्ट फ्यूटाइल ही हो जाती है, क्योंकि इवेंचुअली बिना रिवीजन के हमें बहुत कम ही चीज़ें याद रहती हैं।
सो फ्यूटाइल या फ्यूटिल मतलब यूजलेस या फिर ineffective. Now L I C I T licit का मतलब लीगल होता है, तो इलिसिट का मतलब इलीगल होता है। ऐसे ही हमने लेजिबल और इलेजिबल भी देखा था अभी। इलेजिबल मतलब अनरीडेबल होता है और इलिसिट मतलब इलीगल होता है। The next word is obstinate, which means stubborn, ढीठ या ज़िद्दी। ऑब्स्टिनेट का मतलब होता है किसी बात पे या किसी काम को करने के लिए ज़िद पे अड़ा रहना, चाहे कोई कितना भी समझा ले या कुछ भी बोल ले।
वर्ड नंबर 17 है रेप्रीमैंड, जिसका बेसिकली मतलब डांट या फटकार होता है। नॉर्मली ये वर्ड फॉर्मली या ऑफिशियली किसी क्रिटिसिज्म के लिए यूज़ होता है। आई मीन बॉस या सीनियर से डांट पड़ना और इवन टीचर से डांट खाने के लिए भी ये यूज़ हो जाता है।
नेक्स्ट वर्ड इज़ मिटिगेट, और मिटिगेट मतलब होता है किसी चीज़ की इंटेंसिटी को कम कर देना। जैसे अगर कोई बहुत उदास बैठा है और आप जाके उसे थोड़ा ठीक फील कराते हो किसी तरह, तो आपने उस व्यक्ति के दुख को थोड़ा कम कर दिया, यानी आपने उसका दुख मिटिगेट किया है। मॉलिफाई का भी यही मतलब होता है और मॉलिफाई भी पूछा जाता है कई बार। दोनों ही वर्ड्स का मतलब सूद या रिलीव करना होता है। On the other hand curtail का मतलब एक्सटेंट या डायमेंशंस में कम करना होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई कंट्री कोविड इन्फेक्शंस की ग्रोथ को रोक लेती है तो हम कह सकते हैं कि उस कंट्री ने कोविड इन्फेक्शंस या उसके रेट को कर्टेल कर दिया। ट्रंकेट का भी यही मीनिंग होता है
और ट्रंकेट भी कभी कभी पूछ लिया जाता है। The last word is aviary, जिसका मतलब चिड़ियों को रखने के लिए कोई स्ट्रक्चर या घर होता है। जू मत समझ लेना इसे चिड़ियाघर सोच के, एवियरी सिर्फ चिड़ियों के लिए होता है। और दो बार A P I A R Y apiary भी पूछा गया है, जिसमें मधुमक्खियों को रखा जाता है। अब क्विकली रिवीजन कर लेते हैं बीस के बीस वर्ड्स का, ताकि थोड़ा कायदे से दिमाग में बैठ जाए ये सब।
पहला वर्ड है इंसलेंट, यानी कि इंसल्टिंग या डिसरिस्पेक्टफुल।
उसके बाद ऑब्सोलीट मतलब no longer in use, candid मतलब ऑनेस्ट या फ्रैंक, एरुडाइट मतलब पढ़ा लिखा और नॉलेजेबल, दैट इज़ लर्नड और स्कॉलरली, फैस्टिडियस मतलब जिसे खुश करना बहुत मुश्किल हो, डिफ़िकल्ट टू प्लीज़, इलेजिबल मतलब not legible, that is unreadable, boisterous मतलब हल्ला गुल्ला शोर शराबा, बॉइस्ट्रस बॉयज़ ऐसा कुछ याद रख लेना। अकम्प्लिस मतलब क्राइम में अकम्पनी करने वाला, that is partner in crime. Chauffeur मतलब महंगे लोगों का driver. Exonerate means to free from guilt और ब्लेम। इनकॉरिजिबल मतलब जिसे करेक्ट ना किया जा सके या सुधारा ना जा सके। लेक्सिकोग्राफर मतलब डिक्शनरी लिखने वाला। डिलीजेंट मतलब दिल से काम करने वाला, यानी कि मेहनती और डिटरमिन्ड।
फ्यूटाइल मतलब यूजलेस या इनइफेक्टिव। इलिसिट मतलब नॉट लिसिट यानी नॉट लीगल यानी इलीगल। ऑब्स्टिनेट मतलब ढीठ या ज़िद्दी। रेप्रिमांड मतलब डांट या फटकार। मिटिगेट मतलब इंटेंसिटी को कम कर देना। कर्टेल मतलब एक्सटेंट को कम कर देना। एंड फाइनली एवियरी मतलब बर्ड्स को रखने की जगह। अब आप पीडीएफ डाउनलोड करके कुछ घंटे बाद फिर से जल्दी से पढ़ लेना ये वर्ड्स। अगर आपको अगला वीडियो अभी ही देखना है तो वीडियो आपके सामने है, पूरी PLAYLIST उसके नीचे ये रही। PLAYLIST पे क्लिक करके उसको सेव कर लीजिए और डेली एक एक वीडियो इसी तरह देखिए। फिर सैटरडे संडे को सब रिवाइज़ कर लीजिएगा, तब जाके ये घुसेगा खोपड़ी में। और रिवीजन हर चीज़ में बहुत लगता है तो इसमें भी रिवाइज़ करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि एक बार इस वीडियो को देख लेंगे तो हमेशा के लिए याद हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता।